हाय स्टूडेंट, आज हम डिस्कस करेंगे गॉसेस थ्योरम। देखना, गॉसेस थ्योरम में हम बात करेंगे क्या, relation between electric flux and charge enclose by the surface. देखना, जो गॉसेस थ्योरम है ये मेनली हमारा uh, बताता क्या है, ये हमारा बताता ये है, रिलेशन रिप्रेजेंट करता है कि flux pass through any close surface, किसी भी क्लोज सरफेस से कोई भी फ्लक्स पास करेगा और उस क्लोज सरफेस के अंदर कितना चार्ज क्लोज है, इन दोनों के बीच में जो रिलेशन रिप्रेजेंट करेगा वो हमारा क्या रिप्रेजेंट करेगा, गॉसेस थ्योरम। देखना, फ्लक्स अगर हम बोले जितना क्लोज सरफेस है इधर से क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस ऐसे पास कर रही, अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस पास करेंगे तो बोला क्या जाएगा, इधर से फ्लक्स पास कर रहा है, तो ये फ्लक्स जो होगा, ये फ्लक्स और ऐसे कोई सरफेस है इसके अंदर, या फिर हम बोले इसी सरफेस के अंदर जो चार्ज इनक्लोज है क्यों, इन दोनों के बीच में जो रिलेशन रिप्रेजेंट करेगा वो हमारा क्या कहलाएगा, गॉसेस थ्योरम। आगे हम देखेंगे, अभी इसका स्टेटमेंट देखेंगे, इसके स्टेटमेंट में क्या बोला जाता है। देखना, गॉसेस थ्योरम का जो स्टेटमेंट है उसमें बोला क्या जाता कि electric flux pass through any close surface is equal to one upon epsilon type of one upon epsilon time of enclose charge. Meaning क्या हुआ, मीनिंग ये है कि अगर कोई भी इनक्लोज सरफेस इस तरीके से है, इसके अंदर चार्ज को हम क्या क्यों कर दें, तो बोला ही जा रहा है कि यहाँ से जो फ्लक्स पास करेगा वो फ्लक्स की वैल्यू जो होगी वो वैल्यू होगी one upon epsilon time of जो चार्ज इनक्लोज होगा उसके। मीनिंग क्या, ये फ्लक्स की वैल्यू होगी, तो यहाँ से हम फाइव इक्वल टू लिख सकते हैं क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो ये हमारा क्या होगा, गॉसेस थ्योरम का स्टेटमेंट। तो अगर इसके स्टेटमेंट को हम लैंग्वेज में लिखना चाहें तो इसके स्टेटमेंट को लैंग्वेज में लिख सकते हैं। देखना स्टेटमेंट क्या है, the flux pass through, the flux pass through any closed surface is equal to one upon epsilon time of charge in enclosed by that surface, मतलब उसी सरफेस में, दैट सरफेस। ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, स्टेटमेंट हो गया, ये हमारा स्टेटमेंट हो गया। क्या गॉसेस थ्योरम का जो हमारा स्टेटमेंट मिला वो स्टेटमेंट क्या मिला, वो स्टेटमेंट ये मिला the flux pass through any close surface is equal to one upon epsilon time of the charge enclose by that surface. Meaning क्या हुआ, मीनिंग ये हुआ कि अगर हम बोले क्या ये कोई हमारा क्लोज सरफेस है, इस क्लोज सरफेस में चार्ज क्यों पुट किया जाए, तो इसके देखना इसमें कितने चार्ज बंद हैं, वो चार्ज जो बंद इसके अंदर वो कितना चार्ज है, केवल और केवल क्यों चार्ज बंद है। तो बोला गया जो ये यहाँ से फ्लक्स पास करेगा, फ्लक्स की वैल्यू जो होगी वो फ्लक्स की वैल्यू हमको कितना मिलेगी, phi equal to क्यू अपान एप्सिलॉन not, मतलब क्या, ये जितना चार्ज इनक्लोज है उतना का कितना, वन अपान एप्सिलॉन टाइम, ठीक है। तो हमको मिला flux phi equal to Q upon epsilon time. देखना अब ये चीजें तो क्या, ये हमारा थ्योरम है तो इसको हमको प्रूफ भी करना पड़ेगा। प्रूफ कैसे करेंगे देखना, हम यहाँ पर इसका प्रूफ भी देखते हैं। तो अगर इसके प्रूफ की बात करें तो देखते हैं प्रूफ क्या है। देखना प्रूफ क्या होगा, ठीक है, देखना प्रूफ क्या होगा। अगर हम प्रूफ की बात करें तो बोला जाता है किसको, क्या हमको प्रूफ करना, हमको प्रूफ ये करना है जो गॉस थ्योरम है, गॉस थ्योरम में जो फ्लक्स बताएगा फाई, ये क्यू अपान एप्सिलॉन not ही होगा या इससे कुछ अलग होगा, तो ये हमको प्रूफ करके दिखाना है। तो देखना हम सबसे पहले कंसीडर कर, करेंगे। कंसीडर हम ये करते हैं कोई इनक्लोज सरफेस इस तरीके से, और उसकी इनक्लोज सरफेस के अंदर कोई भी चार्ज क्यू कंसीडर कर लिया, ठीक है। इस तरीके से हमने किया, क्या क्या कंसीडर किया, एक कोई चार्ज कंसीडर किया, पॉइंट चार्ज, क्योंकि हम यहाँ पर क्या अभी Electrostatic पढ़ रहे हैं, पॉइंट चार्ज के बारे में बात करेंगे, तो यहाँ पर हमने पॉइंट चार्ज कंसीडर किया, इसको हमने क्लोज किया किसी क्लोज सरफेस से। क्लोज सरफेस से क्लोज करने के बाद देखना किया क्या, हमने यहाँ पर एक कोई सरफेस मान लिया, छोटा सा सरफेस इस तरीके से, जिसका एरिया जो था वो हमारा कितना डीएस वेक्टर था, एरिया कितना डीएस वेक्टर था। अगर हम बात करें ये चार्ज क्यों है, तो जब फील्ड लाइंस बताया था तो ये कैसा चार्ज है, पॉजिटिव। पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, रेडियली आउटवर्ड, तो हमको मिलेगा क्या, ये रेडियली आउटवर्ड, ये हमारा फील्ड भी इसी डायरेक्शन में मिलेगा, ठीक है। तो हम इससे पहले क्या फ्लक्स का डिफिनीशन पढ़ चुके हैं, तो फ्लक्स का डिफिनीशन क्या पढ़े हैं, डिफिनीशन ऑफ फ्लक्स देखना क्या था, phi is equal to close integration of vector E dot vector D S, यही था, पढ़ा था हमने, आप जाके प्रीवियस वीडियो लेक्चर में देख सकते हो ये कैसे आया था। तो अगर हम डिफिनीशन ऑफ फ्लक्स देखें तो हमको मिलेगा कि phi is equal to close integration of E dot D S. अब देखना दो वेक्टर इलेक्ट्रिक फील्ड भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी और डीएस क्या एरिया वेक्टर भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी है। दो वेक्टर का अगर हमको क्या करना पड़े, डॉट प्रोडक्ट करना पड़े, तो इसको बोला क्या जाएगा, ये हमारा स्केलर मल्टीप्लिकेशन बोला जाता है, ठीक है। ये हमारा स्केलर मल्टीप्लिकेशन है। अगर इसको हमको क्या, आ, ये हमारा वेक्टर से, वेक्टर से चेंज करके, मतलब ये डॉट प्रोडक्ट हटाने के लिए हम क्या करेंगे, तो देखना हमको किया क्या जाता है। अगर हम ध्यान दें थोड़ा सा तो वेक्टर में जब पढ़ा था vector A dot vector B, तो यहाँ से आया था ए बी कॉस थीटा। ये थीटा क्या था, ए और बी के बीच का एंगल। ऐसे यहाँ पर अगर हम लिखना चाहें तो यहाँ से हम लिख सकते हैं क्या, close integration of E D S into cos theta की वैल्यू कितना देखना, ई और डी एस के बीच का एंगल किधर होगा, ई और डी एस के बीच का एंगल जीरो होगा। ये डी एस क्यों उसी डायरेक्शन में, डी एस इसे उसलिए, इसलिए उसी डायरेक्शन में क्योंकि जो सरफेस होगा सरफेस से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में डी एस वेक्टर होगा, एरिया वेक्टर होगा।
और फिर क्या, जो चार्ज होगा चार्ज से रेडियली आउटवर्ड क्या इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर होगा, तो दोनों सेम ही डायरेक्शन में मिलेंगे, इसलिए यहाँ पर दोनों के बीच का एंगल कितना हो गया, जीरो। कॉस जीरो की वैल्यू कितना होती है, वन होती, तो यहाँ से हमको मिलेगा कितना, ई डी एस, ये फाइव मिल गया, ठीक है। इतना मिल गया हमको फ्लक्स की वैल्यू। हमको प्रूफ क्या करना है, हमको प्रूफ ये करके ये बताना कि जो हमारा फ्लक्स पास होगा वो फ्लक्स की वैल्यू क्या इतना होगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, इसकी वैल्यू इतनी होगी, ये हमको प्रूफ करके दिखाना। तो देखना हम प्रूफ करके दिखाते हैं। यहाँ से हमारा फाई फाई रहेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या ये कांस्टेंट बाहर हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ डीएस बचेगा, ठीक है। ये स्मॉल एरिया माना था, इसका इंटीग्रेशन डीएस, सॉरी इसको हमने डीएस माना था। अगर हम इसी को पूरा कर दे तो पूरे को इंटीग्रेट करेंगे। अगर हम बोले इसका रेडियस क्या आर था कुछ, तो यहाँ से हमको मिलेगा क्या, इतने पूरे का एरिया, पूरे स्पीयर का एरिया, स्पीयर का एरिया कितना होता है, क्योंकि इंटीग्रेशन कर रहे हैं ना, इंटीग्रेशन अगर हम कर रहे हैं तो फिर इसका मतलब क्या, ये छोटा सा पार्ट केवल नहीं रहेगा, ये पूरे का पार्ट हो जाएगा, पूरे का पार्ट होगा तो पूरा का इंटीग्रेशन आएगा। तो यहाँ से हमको मिलेगा क्या, ई डी एस मतलब स्पीयर का एरिया, तो स्पीयर का रेडियस अगर आर है तो फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, फ्लक्स फाई इक्वल टू, ठीक है। अब देखना ये पॉइंट चार्ज ही है, पॉइंट चार्ज से स्मॉल आर डिस्टेंस में हमको सब कुछ फाइंड करना है। पॉइंट चार्ज से स्मॉल आर डिस्टेंस में हमको फील्ड पता है, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं क्या, field, field due to point charge कितना होगा, E equal to one over four pi epsilon naught Q divided by R square, अगर आर डिस्टेंस है तो इतना हो जाएगा। ये वैल्यू भी उठा करके यहाँ पर पुट कर देते हैं, ये वैल्यू भी पुट करेंगे तो देखना क्या मिलेगा, flux phi equal to E की वैल्यू भी पुट कर देंगे तो यहाँ से मिलेगा one over four pi epsilon naught Q divided by R square, और यहाँ फोर पाई आर स्क्वायर का मल्टीप्लिकेशन है तो multiply by four pi R square, ठीक है। इसी तरीके से मल्टीप्लाई करते हैं डॉट करके, तो देखना फोर पाई से four pi cancel, R square से आर स्क्वायर कैंसिल, तो फ्लक्स फाई इक्वल टू कितना मिला, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. यही हमारा क्या था, गॉस थ्योरम था। तो ये क्या हो गया, प्रूफ हो गया। गॉस थ्योरम को हम प्रूफ कैसे करेंगे देखना, गॉस थ्योरम को प्रूफ करने का हमारा तरीका वही है क्या, कि कोई भी क्लोज सरफेस लेंगे, क्लोज सरफेस ही क्यों, अभी उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर कोई क्लोज सरफेस लेंगे, उस क्लोज सरफेस के अंदर कोई पॉइंट चार्ज पुट करेंगे और वहां से स्मॉल आर डिस्टेंस पे कोई एक दूसरा हम सरफेस मानेंगे जिसका एरिया वेक्टर कितना होगा, डीएस होगा। फिर उसी को हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, सॉल्व करेंगे और जो वैल्यू निकल के उतना निकल के phi equal to Q upon epsilon. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट या बहुत यूजफुल फार्मूला है। बहुत यूजफुल फार्मूला होने का मतलब क्या, इसका हम बहुत ज़्यादा यूज करेंगे हर एक शेप के लिए, क्या हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए बार बार यूज करेंगे। तो देखना एक फार्मूला हमको ये मिल गया, दूसरा फार्मूला हमको ये भी मिल जाएगा, ये हमारा इक्वेशन वन बोले और इसको इक्वेशन क्या बोले, टू बोले। तो देखना from equation one nine two से अगर हम बोले तो यहाँ से लिख सकते हैं क्या, From equation one and two, one and two से अगर हम देखें तो हमारा मिलेगा क्या, close integration of E dot D S equal to Q upon epsilon naught. ये चीज़ें हमको सबसे ज़्यादा याद रखना होगा, ये हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। ये चीज़ें हमको ध्यान में रखना होगा। क्या, close integration of E dot D S equal to कितना, क्यू अपान एप्सिलॉन not. ये क्यू क्या है, इनक्लोज चार्ज है, तो क्यू इनक्लोज भी लिख सकते हो। इनक्लोज का मतलब क्या, जो इस बॉक्स के अंदर बंद है, इस स्पीयर के अंदर बंद है, वही चार्ज क्यों लाएगा। स्पीयर से जो बाहर चार्ज होंगे वो हमारे चार्ज नहीं आएँगे, अभी उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी हमारा क्या निकल गया, जो हमारा गॉस थ्योरम निकल गया, गॉस थ्योरम हमारा निकल गया phi equal to Q upon epsilon naught. Meaning क्या, total flux pass through any close surface is equal to one upon epsilon type of, uh, charge enclose by that surface. उस सरफेस से जितना चार्ज इनक्लोज होगा उतना का वन अपान एप्सिलॉन टाइम हमारा फ्लक्स होगा। फिर हमारा क्या फार्मूला निकल गया, फ्लक्स की वैल्यू हमारा क्या होता है, डिफिनीशन से, फ्लक्स के डिफिनीशन से हमने पढ़ा था क्या, phi is equal to close integration of E dot D S, E dot D S Q upon epsilon, ऐसे हम कर लेंगे, ठीक है, ये हो गया। अब देखना जो Gauss law है इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें, वो इंपॉर्टेंट बातें आपको, अ, सीखना पड़ेगा। देखना सबसे पहली बात क्या, सबसे पहली बात ये कि जो गॉस थ्योरम है ये सरफेस है किसी भी क्लोज सरफेस के लिए और फिर क्या किसी भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। मीनिंग क्या हुआ, कोई भी क्लोज सरफेस होगा उसके लिए गॉस थ्योरम वैलिड है, वो वहाँ पर अप्लीकेबल है गॉस थ्योरम। अगर क्लोज सरफेस नहीं है, ओपन सरफेस है, तो वहाँ पर गॉस थ्योरम अप्लीकेबल नहीं है। जैसे ओपन सरफेस क्या होता, क्लोज सरफेस क्या होता, क्लोज सरफेस क्या होता, चारों तरफ से अगर सरफेस बंद है तो उसको बोलेंगे क्या, क्लोज सरफेस। जैसे मैं बोलूँ क्या एक रूम है, रूम हमारा क्या दिखेगा, क्लोज सरफेस दिखेगा। लेकिन अगर यही रूम से हम बाहर हो जाएं, जहां पर हमारा क्या आसमान हो और नीचे जमीन हो, बाकी चारों तरफ से दीवार ना हो, तो उधर बोला क्या जाएगा, वो हमारा ओपन सरफेस है, ठीक है। जैसे हम, हम बोले ओपन सरफेस के लिए रिंग बोल से, बोल सकते हैं, डिस्क बोल सकते हैं, ये सब हमारे क्या है, स्क्वायर है, ये सब हमारे क्या है, ओपन सरफेस है। लेकिन अगर हम क्लोज सरफेस की बात करें तो स्पीयर हो गया हमारा, क्या हॉलो स्पीयर हो गया, क्यूब हो गया, क्यूबाइड हो गया, ये सब हमारे क्या है, हमारे क्लोज सरफेस है। तो गॉस थ्योरम जो है वो अप्लीकेबल है, वैलिड है केवल और केवल क्या, क्लोज सरफेस के लिए। और चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा भी हो, ये रेस्ट में होगा, सॉरी रेस्ट चार्ज होगा तब भी हमारा, या पॉइंट चार्ज होगा तब भी वैलिड है, पॉइंट चार्ज नहीं है, ये कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है तब भी हमारा ये क्या है, वैलिड है, ठीक है। दूसरा पॉइंट, जो नेट फ्लक्स पास करेगा किसी भी सरफेस से, जो नेट फ्लक्स पास करेगा वो उसके अंदर चार्ज जो इनक्लोज होगा उसी पे डिपेंड करेगा, बाकी और किसी बात पे डिपेंड नहीं करेगा। मीनिंग क्या हुआ, मीनिंग ये है कि अगर हम बोले कोई क्लोज सरफेस इस तरीके से है, इसके अंदर ये चार्ज हमारा क्या, ये चार्ज इनक्लोज है, तो यहाँ से जो भी फ्लक्स पास करेगा वो फ्लक्स क्या हमारा किस पे डिपेंड कर रहा है, देखना ये हमारा क्या है, कांस्टेंट क्वांटिटी है, है ना, ये हमारा क्या चार्ज है, चार्ज की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ाते जाएँगे वैसे वैसे फ्लक्स की वैल्यू क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो बोला क्या जाता है कि अगर कोई भी क्लोज सरफेस है वहाँ से जो फ्लक्स पास करेगा केवल और केवल किस पे डिपेंड करेगा, चार्ज पे, और कौन से चार्ज पे, जो इसके अंदर इनक्लोज होगा। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं ये चार्ज क्या इनक्लोज भी लिख सकते हैं, ठीक है, चार्ज क्या इनक्लोज चार्ज भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जो चार्ज बंद होंगे उन्हीं पे डिपेंड करेगा। अगला केस देखना यहाँ पर अगर हम बोले यहाँ से फ्लक्स जो पास कर रहा है, यहाँ पर एक चार्ज Q1 है, यहाँ पर एक चार्ज Q2 है, यहाँ पर एक चार्ज Q3 है, यहाँ पर एक चार्ज Q4 है। तो देखना यहाँ पर जो फ्लक्स पास करेगा, यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम फ्लक्स की बात करें तो यहाँ पर जो फ्लक्स पास करेगा फाई, वो हमारा किस पे डिपेंड करेगा, जो अंदर चार्ज है उन्हीं के ऊपर डिपेंड करेगा, बाहर के चार्ज पे कोई भी डिपेंड नहीं होगा। बात समझ आया? बाहर वाला चार्ज का कोई भी मीनिंग उसके लिए नहीं है। लेकिन फील्ड जो मिलेगा तुमको क्या, जो इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगा किसकी वजह से, गॉस थ्योरम से जो हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे वो अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगा और बाहर के साइड भी इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगा। लेकिन जो चार्ज होगा, जिस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकल के आएगा वो चार्ज कौन सा होगा, इनक्लोज चार्ज होगा, बाहर वाले चार्ज के ऊपर हमारा Gauss law अप्लीकेबल नहीं है। मीनिंग क्या, अगर हम Gauss law यहाँ पर अप्लाई करें तो ये बाहर के जो चार्ज दिख रहे हैं Q3 और Q4, ये Q3 Q4 हमारे लिए कंसिडरेबल नहीं है। केवल और केवल कौन से कंसिडरेबल है, Q1 और Q2। Q3 Q, Q4 को हम कंसिडर नहीं कर सकते, ठीक है। ये हो गया हमारा। ऐसे आपको प्रॉब्लम्स मिलेंगे, बहुत सारे प्रॉब्लम्स मिलेंगे इस तरीके के, बाहर चार्ज होंगे हमारे तो बाहर चार्ज को क्या हमको लेना ही नहीं है कभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए, ठीक है। कब, जब हम गॉस थ्योरम अप्लाई कर रहे हों तब। अगर गॉस थ्योरम अप्लाई नहीं कर रहे हो, हम सिंपल से, सिंपल से निकाल रहे हो, तो वहाँ पर हम क्या ये सारी चीजें कंसीडर करेंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा। उसके बाद देखना जो गॉस थ्योरम है, गॉस थ्योरम भी हमारा किस पे, इनवर्स स्क्वायर लॉ पे डिपेंड करता, क्योंकि यहाँ गॉस थ्योरम से भी हमारा क्या इलेक्ट्रिक फील्ड जो निकल के आता one over R square type से निकल के आता। तो गॉस थ्योरम जो है वो हमारा क्या इनवर्स स्क्वायर लॉ पे डिपेंड करता है। ये चीजें हमको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद अगला देखना, अगर हम बोले क्या कि हमारा जो फ्लक्स है ये अभी क्या फ्री स्पेस में है, क्योंकि एप्सिलॉन not जो है मीडियम की परमिटिविटी इन फ्री स्पेस है। अगर इसी को हम किसी डायइलेक्ट्रिक मीडियम में निकालने जाएँ तो जो फ्लक्स पास होगा क्या डायइलेक्ट्रिक मीडियम में, तो हम लिख सकते हैं फ्लक्स Flux in dielectric medium. अगर हम डायइलेक्ट्रिक मीडियम में फ्लक्स की बात करें तो फ्लक्स हमारा जो मिलेगा phi is equal to Q upon epsilon naught तो होता ही है कहाँ पर, फ्री स्पेस में। जब हम डायइलेक्ट्रिक मीडियम में जाएँगे तो डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी आ जाएगा किसके साथ, यहाँ नीचे, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा के क्या है, डाया इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ठीक है, ये के हमारा क्या है, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। इस तरीके से हमारा ये निकल के आ जाएगा क्या, जो हमारा गॉस थ्योरम है। तो गॉस थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है, गॉस थ्योरम का स्टेटमेंट ये है कि, अ, flux pass through any close surface is equal to one upon epsilon type of, uh, charge enclose by that surface, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद देखना आगे है हमारा, आगे Coulomb law from Gauss's theorem, देखना Coulomb's law from Gauss's theorem, देखना अब हमको करना क्या है, गॉस थ्योरम का यूज करके कूलम्स लॉ निकालना है, ठीक है। देखना गॉस थ्योरम का यूज करके कूलम्स लॉ कैसे निकालेंगे। सबसे पहला चीज तो हमको ये पता होना चाहिए कूलम्स लॉ है क्या। तो कूलम्स लॉ हमने बताया है हमारे फर्स्ट वीडियो लेक्चर में आप जाओगे, सॉरी सेकंड वीडियो लेक्चर में जाओगे तो वहां पर आपको कूलम्स लॉ मिल जाएंगे। कूलम्स लॉ का मैं यहाँ पर फार्मूला लिख देता हूँ। कूलम्स लॉ जो हमारा मिलता था one over four pi epsilon naught Q one Q two over R square, ये हमारा मिलता था कूलम्स लॉ, ठीक है, ये चीजें हैं, ठीक है। Coulomb's law from Gauss's theorem, Gauss's theorem का यूज करके हमको कूलम्स लॉ, अ, निकालना है। तो गॉसेस थ्योरम का यूज करके कूलम्स लॉ हम कैसे निकालेंगे, देखना, समझना थोड़ा सा। सबसे पहला देखना, सबसे पहला चीज तो गॉस थ्योरम है क्या। गॉस थ्योरम हमने बताया क्या, phi is equal to Q upon epsilon naught, ये हमको गिवन है, ठीक है। अब देखना हमको कूलम्स लॉ निकालना है। कूलम्स लॉ निकालने के लिए हम करते क्या, थोड़ा सा समझना इसको। अगर हम बोले यहाँ पर कोई भी चार्ज क्यू है, ठीक है, और क्यू से यहाँ पर स्मॉल आर डिस्टेंस पे एक कोई पॉइंट पी है जहां पर कोई दूसरा चार्ज भी आ रहा है हमारा क्यू डैश मान लो, ठीक है, वहां पर हमको कितना फोर्स लगेगा, फोर्स की वैल्यू निकाल के बताना है। या हम बोले कूलम्स लॉ को फोर्स के टर्म में नहीं, फील्ड के टर्म में अगर हम रिप्रेजेंट कर दे कूलम्स लॉ को, तो फील्ड के टर्म्स में भी कोई फील्ड, अ, रिप्रेजेंट किया जाता है। One over Four pi epsilon naught Q over R square, ये भी हमारा coulombs law ही है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फील्ड। तो अब हम बात करें क्या, यहाँ पर एक कोई पॉइंट चार्ज क्यू है, यहाँ से स्मॉल are distance पे कोई पॉइंट पे है जहाँ पर हमको क्या फील्ड निकालना है। अब मुझे बताना क्या ये चार्ज इनक्लोज है, चार्ज बंद है? अगर चार्ज बंद होगा तो हम क्या गॉस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं, अगर ये चार्ज बंद नहीं होगा तो गॉस थ्योरम अप्लाई नहीं कर सकते। तो देखना यहाँ पर चार्ज हमारा बंद नहीं है, तो यहाँ पर हम बात करेंगे थोड़ा सा किसका, गॉसियन सरफेस की। किसकी? गॉसियन सरफेस की बात करेंगे। देखना गॉसियन सरफेस होता क्या है, अगर हम बोले गॉसियन सरफेस की बात करें तो बोला जाता है ये एक इमेजिनरी सरफेस होता जो हम अपने यूज के लिए, अपने शॉर्ट ट्रिक के लिए, कोई भी चीज को हम ड्राइव करने के लिए, आसानी के लिए हम ये चीज ये करते हैं क्या, गॉसियन सरफेस को हम कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। तो गॉसियन सरफेस एक इमेजिनरी चीज है जिसको हाइपोथेटिकल चीज है, जिसको हम क्या अपने दिमाग से ही केवल यूज करते हैं। हमको जहां पर जरूरत पड़ती है वहां पर गॉसियन सरफेस हम कंसीडर कर लेते हैं, जहां पर जरूरत नहीं होती वहां पर गॉसियन सरफेस कंसीडर नहीं कर नहीं करते। तो यहाँ पर देखना, यहाँ पर हमको गॉस थ्योरम अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्लोज सरफेस लाना पड़ेगा। क्लोज सरफेस लाने के लिए तो हमको क्या करेंगे, गॉसियन सरफेस यहाँ पर हम ड्रॉ करेंगे। गॉसियन सरफेस ड्रॉ करने का मतलब क्या, हम यहाँ पर एक सरफेस ऐसा बनाएंगे जो हमको क्या करे, ये चार्ज को इनक्लोज कर दे। तो जो सरफेस हम बनाएंगे वो सरफेस हमारा क्या कहलाएगा, गॉसियन सरफेस कहलाएगा। ये हमारा एक हाइपोथेटिकल चीज है, ये चीजें ध्यान देना, ये कोई रियल चीज नहीं है कि हम ऐसे त-, इसी तरीके से बनाएंगे। ये हम सोचते केवल हैं कि इस तरीके से हम चार्ज को इनक्लोज कर लिए हैं, चार्ज को इनक्लोज कर लिए तो फ्लक्स इतना जाएगा, इससे इतना फ्लक्स जाएगा तो उध-, इसकी वजह से फील्ड आएगा। तो देखना जो गॉसियन सरफेस मैं बना रहा हूं तो यहाँ पर इस तरीके से एक गॉसियन सरफेस मैंने बना लिया। अब देखना ये चार्ज क्या इसके अंदर इनक्लोज हो गया, ये हमारा स्पीयर है, ध्यान देना ये हमारा गॉसियन सरफेस कैसा बना है, स्पीयर बना है, सिमेट्रिक बना है मैंने। तो यहाँ पर हमारा क्या, ये हमारा बंद हो गया, तो बंद हो गया तो इसका मतलब ये कि इनक्लोज हो गया। अब इसकी वजह से हम फील्ड यहाँ पर निकालेंगे। देखना फील्ड निकालने के लिए सबसे पहला चीज, यहाँ पर अगर हमने कोई सरफेस कंसीडर किया इस तरीके से, तो इस सरफेस का एरिया वेक्टर किधर जाएगा, इधर की तरफ जाएगा, डीएस वेक्टर। चार्ज हमारा कैसा, पॉजिटिव चार्ज है, तो इसका फील्ड वेक्टर किधर जाएगा, सेम उसी डायरेक्शन में फील्ड वेक्टर भी जाएगा, यही होगा ना। तो यहाँ से हमको मिलेगा क्या, देखना गॉस थ्योरम, गॉस थ्योरम से मिलेगा क्या, phi equal to Q upon epsilon naught, Q enclose हो गया, ठीक है। अब दूसरा फ्लक्स का डेफिनेशन भी हमको पता क्या, close integration of E dot D S, ये भी पता हमको, ठीक है। तो ये हमारा इक्वेशन वन हो गया और ये इक्वेशन क्या हो गया, टू हो गया। इन दोनों इक्वेशन को आपस में इक्वल कर दे, क्यों, क्योंकि फाइव फाइव इक्वल है तो ये भी हमारा इक्वल होगा। तो यहाँ से हमको मिलेगा क्या, हम लिख सकते हैं यहाँ से from equation one and two, one and two से अगर देखेंगे तो यहाँ से flux, uh, close integration of E dot D S जो दिखेगा ये हमको दिखेगा कितना, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. यहाँ से देखना वेक्टर फॉर्म में होगा तो यहाँ से हम ये भी लिख सकते हैं क्या, दोनों के बीच का एंगल कितना है, जीरो है, तो ई डॉट डी एस हमारा ई डी एस ही हो जाएगा, ठीक है, इतना हो गया। तो यहाँ से देखना हमको मिलेगा क्या, यहाँ से हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर हो गया, ये तो हम बाहर कर लिया इंटीग्रेशन से, क्यों? क्योंकि फील्ड तो हमारा चेंज होने वाला नहीं। ये एरिया वेक्टर ही क्या करेंगे, इसी को हम इंटीग्रेट कर सकते हैं। ये भी इतना छोटा सा पार्ट है, इसको इंटीग्रेट करके क्या पूरा स्पीयर बनाएंगे बड़ा सा ना, इंटीग्रेशन का मीनिंग यही होता है सम करना। तो यहाँ से हमारा ये हो जाएगा E integration of D S equal to कितना, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not हो जाएगा। यहाँ से हमारा मिल जाएगा ई डी एस की वैल्यू अगर हम चेक करें तो कितना मिलेगा, फोर पाई आर स्क्वायर, यहाँ से मिलेगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. इसको हम उधर कर देंगे तो ई इक्वल टू कितना मिल जाएगा, Q upon four pi R square into epsilon naught. थोड़ा अच्छे से इसको लिख दे तो देखना अच्छे से हम क्या लिख सकते हैं, E equal to one over four pi epsilon naught Q divided by R square. देखना कुछ ऐसा ही लिखा हुआ है ना ये, तो ये हमारा क्या है, coulombs law, ये हमारा coulombs law है, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या गॉस थ्योरम का यूज करके हम क्या coulombs law को डिफाइन कर सकते हैं। गॉस थ्योरम का हम यूज करेंगे और क्या coulombs law निकालेंगे इस तरीके से। अब हम करेंगे क्या, इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे और फिर क्या इसके बाद हम इससे थोड़ा आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अभी इतना के बाद हम आगे फिर अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.